सभी मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। गोस्वामी तुलसीदास जी की एक कहानी आज आपको सुनाएँगे कि एक बार गोस्वामी जी अपने कंधे पर अपना झोला लटकाए कहीं से लौट रहे थे। तभी सामने से कुछ चोर गोस्वामी तुलसीदास जी को आते हुए दिखाई पड़ा। उन्होंने तुलसीदास से पूछा कि तुम कौन हो? तुलसीदास जी बोले, भाई जो तुम हो मैं भी वही हूँ। चोरों ने तुलसीदास को चोर ही समझा और बोला, लगता है नए निकले हो, हमारे साथ चलो। यह सुनकर तुलसीदास चोरों के पीछे पीछे चल दिए। आगे जाकर चोरों ने एक घर में सेंध लगाई और तुलसीदास से कहा कि तुम यही बाहर खड़े होकर देखते रहना कि कोई हमें देखा तो देख तो नहीं रहा है। हम अंदर जाकर चोरी करके आ रहे हैं। जो भी हिस्सा मिले, जो भी सामान मिलेगा तुम्हारा भी उसमें हिस्सा होगा, तुम्हें दे देंगे। अगर कोई दिखाई दे तो हमें बता देना ताकि हम सावधान हो जाए। जैसे ही चोरों ने अंदर घुसकर अपना काम शुरू किया, बाहर खड़े तुलसीदास ने अपने झोले से शंख निकालकर जोर जोर से बजाना शुरू कर दिया। चोर शंख की आवाज सुनकर बाहर आए और तुलसीदास को एक और खींचकर पूछा कि शंख क्यों बजाया? तुलसीदास जी बोले कि आप ही ने तो कहा था कि कोई देख ले तो तुरंत बता देना। मैंने चारों तरफ देखा तो मुझे राम ही राम दिखे। मैंने सोचा कि इन्होंने आपको चोरी करते देख लिया है, इसलिए आप लोगों को बचाने के लिए मैंने शंख बजा दिया। चोरों में से एक ने पूछ ही लिया, मगर राम तुम्हें कहाँ दिखाई दिए? तब तुलसीदास बोले, भगवान का वास कहाँ नहीं है, वो तो सर्वज्ञ हैं, कन कन में उनका वास है। मुझे तो वे सर्वत्र दिखाई देते हैं। सिए राम मैं सब जग जानी, करऊ प्रणाम जोरी जुग पानी। आपको कैसे बताऊं? चोरों ने सुना तो वे समझ गए कि यह कोई चोर नहीं है, महात्मा है। सभी चोरों के मन में तुलसीदास के प्रति श्रद्धा उमड़ आई और वे सब तुलसीदास के पैरों में गिर पड़े और चोरी त्याग दी। तो बोलिए जय जय सिया राम, जय जय हनुमान।